सर हम लोग नोटा में रहते हैं मैं और मेरे हस्बेंट अभी फोली में हम लोग बिहार आये हुए थे सर फोली बनाने के लिए पूरी शामली का गेट टूगेधर था नाइंफ एप्रेल को मेरे हस्बेंट की तब्यत खराब हुई फीवर हुआ उनको काफी थे हमने कोरोना का दो तीन तीन बार टेस्ट करवाया नेगेटिव आया आटी पीसी आर के लिए दिया तो वहां पे भागलपूर में सर्फ भागलपूर में थे हम लोग वहां पे एक द अधिक्शन आया, 60% लंग्स उनका उसमें इंफेक्टेट था डामें नहीं था इंफेक्टेट था बस माकी लंग्स का हर चीज पॉफेक्ट था सारा चीज नाग का गले का सब कुछ नॉर्मल था उसमें रिपोर्ट में था फिर हम लोग नेक्स डेग लोकल हॉस्पितल है भागलपूर में, ग्लोकल हॉस्पिटल लेके आए, वहां पर आडमिट कर आए हमने आइसीव में, मेरी मदर की भी तविएद खराब थी, मेरी मम्मी और मेरी हस्बेंट, दोनों एक साथ आडमिट हुए, वहां पर इतनी लापरवाही हुई उनके साथ, इतनी लापरवाही मेरी मदर टचुड, बेटर कंडिशन में थी, थोड़ी मेरी हस्बेंट बोल भी नहीं पा रहे थे उस समय तक, इशारे से पानी का ऐसे से बताते थे, लेकिन कोई उनको पानी नहीं पिलाता था सर, वो मुझे हार के फोन करते थे कि पानी पिला दो, जब मैं अंदर जाती मेरे दो-दो पेसेंट थे वहाँ, हमने बहुत मुश्किल से अरेंज किया, जब वो इंजेक्शन मिला तो एक दिन रात को जब इंजेक्शन देने लगे, हाफ इंजेक्शन फ्लोर पे गिरा दिया उन्होंने, हमने कहा कि इतना महंगा इंजेक्शन है, इसी का असर होके ठी होती है, आपने कैसे गिरा दिया, उन्होंने कहा कि पचास हजार का भी गिरा देता ना तो तुम कुछ नहीं कर पाती अभी, हम लोग चुप चाप वहाँ से सर हट गए, थोड़ी दिर बाद, वहाँ पे मेरी हस्बिन को मैंने देखा कि उन्होंने दो-तीन बार पॉटी किय किया था, उस यूरीन पास किया था, कोई क्लीन करने नहीं आ रहा था, सर छे घंटे से वो उसी गंदगी पे पड़े हुए थे, उन्होंने मुझे फिर फोन किया, बस फोन कर पाते थे, सर बोल भी नहीं, बस मिस्ट कॉल आती थी, मैं समझ आती थी, कुछ परिशानी है उन पे, ग्लोकल, ग्लोकल, ग्लोकल हॉस्पिटल भागलपूर, जोती कुमार, कमपाउंडर है वहां का, मतलब जो अटेंटेंस अब होते हैं न, वो है, लड़की नहीं है, लड़का है, जोती कुमार, उसको मैंने रिक्वेस्ट किया, कि भाया प्लीज, आप मेरे हस्बन की जोती कुमार खीच रहा था, मेरे माँ पीछे से चिलाई, मेरे हस्बन ऐसे होने लगे पूरा पसीना उनको चल गया, कुछ बोल नहीं पा रहे थे वो, जब हम लोग ठीक थे न, मैं बाहर निकलती थी न, कोई मुझे ऐसे देखता था न, नौर्मली ही, तो कहते थे आख न कर लोगा, क्या सोच के इसको देख रहे हैं, और मेरे हस्बन उस इन बेट पर पर हुए देखते रहे हैं, कि मेरे वाहिव का कोई दुपट्टा खीच रहा है, और जब मैं उस आदमी को देखा न, तो वो मुझे रहा था, मैं ऐसे दुपट्टा खीचा, और मैं कुछ नही ठीक है भईया, आप ध्यान डखना, मैंने कुछ नहीं बोला, उसको कुछ भी नहीं, दो-तीन दिन बाद, ऐसे ही कोई, कोई सोविधा नहीं, कुछ नहीं, मेरे हस्बन की तब यह दूस दिन से बिगरी, जब रात के दो बजे में मेरी मदर के बगल वाले बेड़ पे, एक मास उनका हट गया था और उनकल चिला चिला के नर्स को बुला रहे थे, और मेरी मम्नी चिला रही थी, जल्दी आईए यह मड़ जाएंगे, जल्दी आईए यह मड़ जाएंगे, कोई नहीं आया और अंकल ने दम तोर दिया, ऐसे तीन-चार लोग उस दो-तीन दिन के जाएगा, उसके बाद वहाँ से ले, बाइपाप वहाँ उस हॉस्पिटल में नहीं अपलेबल था, मेरे हस्बेन की तपर दी दिन बहुत खराब हो गई, उन्होंने माया गंज रेफर कर दिया, भागलपूर माया गंज हॉस्पिटल, हम लोग यह माया गंज आए, माया गं पूरा सर फूट गया, ब्लड ब्लड और मर गए हूँ अंकल वहीं पर, इतना मेरे हस्बेन डर गए, शाम होते होते मेरे हस्बेन की तब्यात अचानक से खराब होने लगी, पूरा यह सब राई हो गया, एक लेयर वाइट कलर का जम गया, उनके ऊपर बहुत ज्यादा तब परसों, सुनिये मेरी बात, पहले कुरी कहानी मेरी सुनिये, मेरी बहन पांच पर छे बर गई है, बुलाने डॉक्टर को माया गंज में, तो डॉक्टर क्या कह रहे हैं, यहां रात में भी सोने नहीं दोगे, रात में भी सोने नहीं दोगे, जब हमने देखा जाके सर, तो लाइट ओफ इमर्जेंसी के नाइट डॉक्टर्स का लाइट ओफ और सब नीचे बिछा के मुवी देख रहे हैं और सो रहे हैं और दरवाजा तक नहीं खोला सर मेरे हस्बन की ऐसी हालत हो जब मेरे दीदी बहुत जाके चिल आई तब एक डॉक्टर आए वहां से तो उन्हो मेरे हस्बन तुरंत भी जिन्दा हो गया उसी दिन से उनके दिमाग में ऑक्सीजन की किलत का डर बैठ गया सर बहुत साथ भंटे बिन ऑक्सीजन के रहे सर लड़ते रहे लड़ते रहे फिर उस दिन इतना वो डर गये वो बोले नहीं आपको कहीं बाहर लेके चलो दिली मे सर हमने बेड का किया बहुत पता नहीं था दिली में कहीं भी जगा नहीं था हम पतना आए राजिश्वर हॉस्पिटल में सर पतना आए यहां पर इन्होंने कहा आइसीउ में अटेंडनेंट नहीं अलाओड है नहीं जाओगे आप मेरे हस्बन रोने लगे कि मेरी वाइफ क बस भेज़ दो वह रही कि तो मैं ठीक हो जाओंगा इन लोग उने नहीं अलाओ किया सर अग मैंने देखा एंबुलेंस से हम लोग भागलपूर से पटना आये थे राजिश्वर रास्ते में उनको तीन बार पौटी हुई थी सर उसी गंदे बेड पे उनको चार-पांच घ बुला रहे थे सब को मैंने का सर वो बुला रहे हैं किसी को बाहर से तो एक डॉक्टर मुझे कहता है अरे छोड़िये ना वो छोड़ा तो ऐसे ही बखला रहा है जब से आया है मैं मैं उस समें कुछ नहीं कर पाई तर उसके बाद उनका ऑफिजिन लेवल जब 37 हो गया मैंने बढ़ा दिया मैंने बढ़ा दिया उसके बाद इन लोगों ने मुझे बोला मैंने बोला सर अटेंडेंट अलाउड है सार एक अटेंडेंट बैठे हुए थे तो एक डॉक्टर ने मुझे बोला अटेंडेंट अलाउड ने रहेंगे तो कैसे काम चलेगा सब तो कोरो को बहुत ठीक कर दिया, इतना स्ट्रॉ लगा के सर, मास्क के अंदर से स्ट्रॉ लगा के बाबु को मैंने जूस, दाल, डोटी, सब कुछ पिलाया सर, इतने ठीक हो गए ना कि जो डॉक्टर फर्स्ट डे बोला था, ये बचेगा नहीं, वो डॉक्टर सर, तीन-चार दिन बा बाबु, डेर घंटे के लिए सर, ऑक्सिजन सप्लाई बंद रहता था, बाद में हमें पता चला है, ये लोग ब्लाक मार्केटिंग कर रहे हैं अंदर में, ऑक्सिजन सिलिंडर का, जो कम जो ऑस्पताल वाले हैं ना, वो ऑक्सिजन सप्लाई बंद कर देते थे, ताकि सर, मैंने भी खड़ीदा, क्या करते, क्या करते हमें भी तो चाहिए था, पर्सों सर, सुबह में हमारे पास एक ही सिलिंडर था, पाइप लाइन बंद हो गया, मेरे हस्पेंट को पाइप लगा हुआ था, उनको दो सिलिंडर से जाना था, एक ही सिलिंडर था, सिलिंडर मां मांगते कहीं नहीं मिला, sir, मेरे husband खतम हो गए, sir, मेरे husband खतम हो गए, sir, मेरे बाबू चलागे हम को छोड़के, यहाँ पर भी, sir, यहाँ पर राजिश्वार में, डॉक्रर अखिलेष गंदे गंदे इशारे कर रहा था मुझे, sir, चलता था ना तो मुझसे सट के क्रॉस करता था सर मैं इग्नोर कर देती थी कि मेरा हस्में नहीं आपे बढ़ना कर बाहर होता चपल खोल के मैं मारती सर ऐसे हिंसान को वहाँ पे माया गेंग होस्पिटल में डॉक्टर कोई भी डॉक्टर नहीं आता है कि यह बड़े डॉक्टर आये यह बड़े डॉक्टर आये उन्होंने पेसेंट को देखा नहीं वहला इसके आफीजो थरेपी हो पेसेंट को कुछ नहीं मतलब सीप पर पड़ा हुआ पेसेंट और इसको देखने के लिए 24 गंटे में कोई नर्स नहीं आती है रूम बंद करके और सब सोते रहते दरवारे ठकते काई के तो चिला के बोले कि दूर भागो यहां से कोरोना पेसेंट के यहां से आई हो हम लोग अभी रात में नहीं आ सकते हम लोग क्या मर जा पेसेंट के लिए कोई नहीं आता है कोई नहीं आता है देखने के लिए किसी परसो तो मेरा बाबू गया है अब क्या चाहते हैं सरगार से क्या अभी सबसे पहले तो मुझे कोई प्लाटफोर्म मिले जिस पर मैं यह बोल सकूं टीवी पे जाके ताकि लोग बचें अब जिसके साथ जो हो नहीं हो तो सेकंडरी है हमारे जिसे जो लोगों परे है ना जो कि छोर के भूल जाते हैं कि पेसेंट का ख्याल डॉक्टर से रखेंगे वह जा कि अपने पेसेंट का ख्याल रखेंगे तो सम मर जाएंगे सर समर जाएंगे एक डॉक्टर एक दिन आयर राजश्वर में कहते हैं अरे यह बेट अभी तक नहीं खाली हुआ है मतलब यह आद प्रिलेटर भी क्यों नहीं रखा तो जूट कह रहे हैं कि फामिली वालों ने मना किया कुछ भी नहीं तर वो बस वेट कर रहे थे कि ये बेट खाली हो